आज से पंद्रह दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी अपने चैनल पे, जहाँ पे मैंने बताया था कि India बहुत ही क्लोज़ है एक FIFA ban के। लेकिन आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरा विरोध किया था और वहाँ पे लिखा था कि नहीं, यहाँ पे आप गलत बोल रहे हैं, क्योंकि एक रिस्पेक्टेड पर्सन ने एक रिस्पेक्टेड यूट्यूब चैनल पे या मल्टीपल यूट्यूब चैनल्स पे यहाँ पे पॉडकास्ट किया है और वहाँ पे उन्होंने बताया है कि नहीं, India यहाँ पे FIFA ban नहीं की जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जिस चैनल्स पर उन्होंने पॉडकास्ट किया है उन्होंने वीडियोस तब डालने स्टार्ट किए हैं जब यहाँ पे इंडियन फुटबॉल पॉपुलर हो चुका था और एक level of popularity Indian football की बढ़ चुकी थी। और मैं यहाँ पे चार साल से इंडियन फुटबॉल को फॉलो कर रहा हूँ, एक टाइम पे बहुत ही क्लोजली फॉलो करा है और मेरे को पता है कि कौन सा इंसान इंडियन फुटबॉल में कहाँ है और एग्जैक्टली वो कैसा है और उसके इंटेंशंस क्या हैं। तो ये चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल ट्रुथ बताऊंगा और जो भी मैं आपको बताता हूँ अपने पिछले वीडियोस में बताया है या इन वीडियोस में बताऊंगा या आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, वहाँ पे मैं आपको बिल्कुल एनालिटिकल Reasons के साथ ही कुछ बताता हूँ और जो भी होने वाला है उसके हिसाब से ही बताता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँगा कि FIFA ने यहाँ पे क्यों बैन किया India को। इससे पहले मैंने वीडियोस बनाई थी लगभग एक से डेढ़ महीने पहले, जहाँ पे मैंने बताया था कि सब कुछ ठीक है और India को FIFA ban नहीं करेगी अगर एज़ पर जो चीज़ें चल रही हैं वो सही से चलती हैं तो। लेकिन वहाँ पे जो एक इंसान था प्रफुल्ल पटेल, जो कि प्रेसिडेंट था, फॉर्मर प्रेसिडेंट था, जिसको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हटाया गया था और उसके बाद ही ये चीज़ें घटी थी, तो वो जो इंसान था दोस्तों उसको ये बात नहीं पची और उन्होंने फ़ायदा उठाया अपने पोजीशन का, जो कि वो काउंसिल मेंबर भी हैं FIFA के। तो वहाँ पे जो चीज़ें घट रही थी इंडियन फुटबॉल के अंदर, जैसा सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी असाइन की थी यहाँ पे ऑल India football federation के ना रहते हुए फुटबॉल जो भी India में चल रहा है उसको लुक ओवर करने के लिए और साथ में नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, और एएफसी और FIFA की टीम्स यहाँ पे India आ चुकी थी सब कुछ चीज़ें देखने के लिए कि हाँ सब कुछ प्रॉपरली हो रहा है। और उन्होंने डेडलाइन दिया था कि सितंबर तक यहाँ पे जो है वो यहाँ पे इलेक्शंस हो जाने चाहिए और जो नई AIFF की कमेटी है जो कि इंडिपेंडेंट कमेटी होनी चाहिए और थर्ड पार्टी इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए, वो यहाँ पे स्थापित हो जानी चाहिए यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनली और यहाँ पे डेमोक्रेटिकली। तो ये सारी चीज़ें चल रही थी। लेकिन यहाँ पे प्रफुल्ल पटेल जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं AIFF के और FIFA के यहाँ पे काउंसिल मेंबर हैं, उन्होंने यहाँ पे काफ़ी मिस इंफॉर्मेशन क्रिएट किया बिटवीन the sports ministry और FIFA और एएफसी, और साथ में जो चीज़ें यहाँ पे चल रही थी जो कि प्रॉपरली चलनी चाहिए थी, उन्होंने काफ़ी मिस इन्फॉर्मेशन क्रिएट किया, जिसके चलते वो चीज़ें जो थी यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे कन्फ्यूजन क्रिएट कर गई FIFA और एएफसी के बीच में, FIFA एएफसी और इंडियन गवर्नमेंट और जो भी सीओए था उसके बीच में। और उसके बाद यहाँ पे बात नहीं बन पाई और रातों रात यहाँ पे FIFA ने बैन किया। ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत दिनों पहले यहाँ पे लगभग 10 से 12 दिन पहले यहाँ पे FIFA ने एक नोटिस जारी किया था और एक वार्निंग भेजी थी इंडियन फुटबॉल को कि हाँ हम आपको बैन कर सकते हैं, लेकिन तब भी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे सेटल नहीं हो पाई।
और यहाँ पे FIFA ने बैन कर दिया है India को। तो ये सारी दोस्तों चीज़ें हैं। इसके ऊपर मैं एक और वीडियो लेके आऊँगा जहाँ पे मैं बिल्कुल डिटेल में आपको बस यही बताऊँगा कि क्या ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसके चलते यहाँ पे बिल्कुल डिटेल में कि क्यों यहाँ पे FIFA ने यहाँ पे India को बैन किया है। लेकिन यहाँ पे इस वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बात करने को है। सबसे पहले तो इसका इफ़ेक्ट क्या होगा। सबसे पहले तो जो अंडर 17 विमेंस वर्ल्ड कप होने वाला था India में, वो अब नहीं होगा। एक नए होस्ट की तलाश की जाएगी यहाँ पे FIFA के द्वारा और वो जो टूर्नामेंट है वो वहाँ पे होगा। और साथ में ही जो हमारी इंडियन वुमेंस अंडर 17 टीम है वो भी इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। और उसके बाद अगर हम बात करें जो हमारी इंडियन मेंस टीम है जो कि वियतनाम में जाके वियतनाम और सिंगापुर के अगेंस्ट यहाँ पे इंटरनेशनल फ्रेंडलीज खेलने वाली थी सितंबर यानी कि अगले महीने में, वो यहाँ पे नहीं खेल पाएगी, उसका कोई भी चांस नहीं है। साथ में ही बात करें तो जो भी यहाँ पे ए एफ सी कप और A F C champions league में हमारी विमेंस क्लब और मेंस क्लब की टीमें यहाँ पे जो पार्टिसिपेट करने वाली थी वो भी नहीं करेंगे इस सीज़न के लिए, जब तक यहाँ पे जो FIFA ban है वो यहाँ पे अपलिफ्ट नहीं किया जाएगा। अब एक कन्फ्यूज़न मैं आपको क्रिएट कर देता हूँ जो कि काफ़ी लोगों के बीच में और काफ़ी बड़ा डर है। लोग कह रहे हैं कि 2023 AFC Asian Cup में India पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी, तो उसके बारे में आपको मैं बता देता हूँ। ये चीज़ अभी क्लियर नहीं है। जो इमीडिएट इफेक्ट के बाद जो यहाँ पे चीज़ें आ रही हैं उसके हिसाब से India यहाँ पे बस अभी फ़िलहाल के लिए अंडर 17 विमेंस कप होल्ड नहीं कर पाएगी। और ए एफ सी कप और A F C champions league में अभी फ़िलहाल ए एफ सी चैम्पियंस जो विमेंस लीग होती है वहाँ पे हमारी गोकुलम केरला एफ सी की टीम गई है, तो वो यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। और साथ में ए एफ सी कप के जो और आने वाले राउंड्स हैं वहाँ पे ए टी के मोहन बगान पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। तो वो सारी चीज़ें होंगी। लेकिन A F C Asian Cup 2023 के बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है क्योंकि इसमें काफ़ी दिन है और चाइना ने एज अ होस्ट यहाँ पे विड्रॉ करा है, तो उसके बाद यहाँ पे नया होस्ट खोजा जाएगा और यहाँ पे नया टूर्नामेंट होगा, तो उसमें अभी काफ़ी टाइम है। और मेरे को लगता है मेरे हिसाब से ये जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे सितंबर, अक्टूबर या नवंबर तक फिक्स हो जाएंगी। हालांकि मैं आपको बता दूं जो इंडियन सुपर लीग है वो एज़ पर their schedule चलता रहेगा, जो कि लोकल टूर्नामेंट्स हैं जो कि India के विदिन होते हैं, India के गवर्नमेंट या किसी अथॉरिटी के द्वारा लुक ओवर किए जाते हैं, वो यहाँ पे नहीं रुकेंगे। लेकिन ए एफ सी कप या A F C champions league में हमारी टीम्स अभी नहीं खेल पाएंगी जब तक यहाँ पे FIFA ban अपलिफ्ट नहीं किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या ऐसी चीज़ें की जा सकती हैं जिसके बाद यहाँ पे जो FIFA ban है उसको अपलिफ्ट किया जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पे सितंबर 15 तक जो भी यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनली या डेमोक्रेटिकली इलेक्शंस कराने हैं यहाँ पे AIFF में, वो करा दिए जाएँ और एक नई बॉडी का स्थापना कर दिया जाए यहाँ पे AIFF के अंदर। कि एक इंडिपेंडेंट बॉडी का होना इंडियन फुटबॉल में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और जो बैन भी लगा है India के ऊपर वो थर्ड पार्टी इंटरवेंशन के चलते ही लगा है, क्योंकि FIFA का ये एक रूल है कि जो भी यहाँ पे नेशनल एसोसिएशन है जो कि किसी कंट्री के फुटबॉल के ऊपर लुक ओवर करती है, वो इंडिपेंडेंट बॉडी होनी चाहिए और किसी भी गवर्नमेंट या किसी भी थर्ड पार्टी का इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इंटरनल जो भी मैटर्स हैं स्टेट एसोसिएशंस और AIFF के बीच में, यहाँ पे या कह सकते हैं एफएसडीएल जो कि फुटबॉल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट लिमिटेड है, जो कि आईएसएल को यहाँ पे लुक ओवर करती है, उनके बीच में जो भी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे उनको सॉल्व आउट करना, सॉर्ट आउट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Before the upliftment of ban. अब बैन तो हो चुका है, उससे हमें सबक लेना है और जो कि ग्रोइंग फेज़ है इंडियन फुटबॉल का, वहाँ पे ज़्यादा दिन तक ये चीज़ें ना हो, क्योंकि एक टेम्प्रेरी बैन है, परमानेंट बैन तो है नहीं। तो जितनी जल्दी इन चीज़ों से हम निकले उतना बेटर होगा, क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि जो इंडियन फुटबॉल की पॉपुलैरिटी है वो काफ़ी बढ़ रही है और इस समय में अगर ऐसी निगेटिव चीज़ें होंगी तो फिर से हम यहाँ पे 10 साल 15 साल पीछे चले जाएंगे। तो वो चीज़ें नहीं होनी चाहिए दोस्तों। और मैं यहाँ पे गुजारिश करना चाहूँगा इंडियन गवर्नमेंट से कि इसमें वो हस्तक्षेप करे और जल्दी से जल्दी इन चीज़ों को यहाँ पे सॉल्व आउट करे, क्योंकि जितना यहाँ पे लेट होगा उतना यहाँ पे चीज़ें ख़राब होती चली जाएंगी फ्यूचर ऑफ इंडियन फुटबॉल के लिए।